पुत्त प्रदेश विधानसवा के शीत काली सत्र में समाजवादी पार्टी के रास्टी अध्यक्ष अकलेश यादम ने यूपी की योगी सरकार पर जमकर अमला बोला है। प्राइवेट अस्पतालों में इलाज करवाएं। प्राइवेट अस्पतालों में प्राइवेट अस्पतालों में जाएं। सरकार की जो जमेदारी है कि गरीब को इलाज सरकारी अस्पतालों में मिल जाए, मेडिकल कॉलेज में मिल जाए वो जमेदारी सरकार नहीं निभा रही है। और कई जगे से ये सूचना आई है कि सरकार सीधे सीधे मदद करना चाहती है प्राइवेट इंस्टूशन की। और सच्चाई ये भी है कि जो सरकार दावा ये कर रही थी कि मेडिकल कॉलेज बनाएंगे। सुनने में या रहा है कि मेडिकल कॉलेज को भी प्राइवेट हाथों में बेचने के तयारी है। इंस्टूशन में उसको इलाज नहीं मिला और बेटे की जान चली गई। ये किवल एक उधारण नहीं है। हर अस्पताल में इनकी सरकार में दलाल बैठे हुए हैं जो प्राइवेट इंस्टूशन में मरीजों को ले जाते हैं। और आपको भी जानकर इस बात की होगी कि कहीं भी एमर्जनसी में एड्मिट नहीं मिला है। और मुझे याद है कि कई मंत्रियों को ड्यूटी लगाई गई थी इस बात को ले करके कि उनको देखना है। उनको ड्यूटी बात की कि एमर्जनसी में कोई आएगा तो उसको कैसे एड्मिशन दिया जाए। एमर्जनसी में मरी जा गया तो उसको एड्मिशन नहीं मिला। दलालों के माद्धन से प्राइवट इंस्टूशन में ये सरकार जानबुच के भिजबा रही है। सरकार से हम बाहर हैं आज से जिम्मेदारी इनकी है। इनके पूर सांसत का बेटा मर गया। इन्हें दुख नहीं। कई लोग एम्बूलेंस मर गया इनको दुख नहीं है। कई डिलिवरीज हो गई। चाहे वो दर्वाजे पर हो गई हैं और याद कीजिए आप सब लोग मौजूद थे इसी गवरनर हाउस में जहां एक महला गवरनर हैं। क्या एक प्रिडिन लेडी को एम्बूलेंस नहीं मिली क्या बेड़ी का जनम नहीं हुआ हुआ। मंत्री को मजबूरी में भाग करके जाना पड़ा ये कौन आखें बंद कर लेगा। और हर अस्पताल में इनके दलाल लगे हुए हैं दलाल से सरकार के लोग मिले हुए हैं और सीधा इलाज प्राइवेट की तरफ भेज़ देती हैं। मैंने तो ये पूछा कि अगर इनों ने एक जिलास पताल बनाया हो इस सरकार ने एक जिलास पताल बनाया हो जहां पर गरीब का इलाज करा रही हो ये सरकार बताओ हमें। रही हो कई बार देखने को मिलता है। इस लिए उने गुस्सा आता होगा